Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ bharva began। तो चलो बिना टाइम वेस्ट के recipe स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपन मसाला बना लेंगे। तो इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ red chilli powder, और red chilli powder डल गया है। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ dhaniya powder। अभी हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। और अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ haldi powder। तो देख सकते हो गाइस, मसाले सारे डल गए हैं। तो इसके बाद मैं इसमें डालूंगी कोथिम्बीर। को तो कोथिम्बीर को एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में अपने को कट कर लेना है और इसमें मसालों में डाल देना है। तो देख सकते हो गाइस, कोथिम्बीर मैंने डाल दी इसमें। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे सिंगदा पा-, सिंगदाना का पाउडर। तो सिंगदाना को सबसे पहले रोस्ट कर लो और फिर उसका एक पाउडर बना लो, मिक्सर में पीस लो। तो ये पाउडर बन गया। तो इसमें मैंने पाउडर डाल दिया है और अभी मैं इसको रख दूंगी साइड में। तो देख सकते हो मैंने began लिए, उसको साफ पानी से वॉश कर लिया और फिर began को इस तरह अपने को चार पीसेस में कट कर लेना है। इस तरह देख सकते हो गाइस, जिस तरह मैं कर रही हूँ उसी तरह आपको भी कट कर लेना है। इस तरह अपने को कट कर लेना है और चेक भी कर लेना है कि began अच्छा है कि नहीं। देख सकते हो इसी तरह अपने को सारे began कर लेना है। तो ये हमारा मसाला जो हमने बनाया था उसको एकदम अच्छे से अभी मिक्स कर लेंगे। और ये began मैंने कट करके साइड में रखा है। तो देख सकते हो एकदम अच्छे से मसाला इसमें मिक्स हो गया है। तो इसके बाद इसको हम डाल देंगे began में भर देना है। तो देख सकते हो मसाला हमारा पूरा रेडी है। तो चलो अभी हम इसको began में भर देते हैं। तो इस तरह मसाला की क्वांटिटी ज़्यादा ही रखनी है अपने को और फिर मसाला इस तरह began में एकदम अच्छे से भर देना है। इसी तरह दोनों साइड में इसी तरह चारों हिस्से मसाले से भर जाने चाहिए, देख सकते हो। तो इसी तरह आपको भी सारे मसाले इस तरह began में भर देने हैं। और गाइस ये recipe बहुत ही जल्दी से बन जाती है और खाने में बहुत ही testy लगती है। आप ये वाला recipe एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये bharva began खाओगे ना एक बार तो बार बार यही recipe बनाओगे। तो चलो अभी हम इसको बना लेते हैं, cooker में तड़का लगा लेते हैं। तो ये देख सकते हो इसको हम रख देंगे साइड में। तो cooker ले लो, उसमें डाल दो तेल और तेल को एकदम अच्छे से गरम कर लेते हैं। तो गाइस मेरा तेल एकदम अच्छे से गरम हो गया है। तो मैं इसमें डाल देती हूँ राई। और अभी हमने जो began भर के साइड में रखे हैं वो began ऐसे ही इसमें अपने को पूरे began डाल देने हैं इसी तरह, देख सकते हो। तो मैंने ये began डाल दिया है। फिर इसको मैं एकदम अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये बचे हुए began थे वो मैंने डाल दिए इसमें और फिर इसको मैं एकदम अच्छे से मिक्स कर लूँगी और गैस की फ्लेम को अभी तक लो ही रखूँगी और इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हो गाइस एकदम अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे हल्का सा पानी। तो थोड़ा ही पानी ऐड करना है, ज़्यादा नहीं, ताकि ये मसाले नीचे जले भी नहीं। तो देख सकते हैं मैंने थोड़ा थोड़ा पाउडर ऐसे करके सब जगह ऐड कर दिया। फिर इसको मैं एकदम अच्छे से मिक्स कर लूँगी और cooker को अभी ढक्कन लगा लेंगे और एक सीटी तक अच्छे से, एक सीटी आने तक अच्छे से पका लेंगे।
तो देख सकते हो गाइस हमारी ये bharva began ki sabji बनकर तैयार हो गई है। कितना अच्छा बना है देख सकते हो, इसका कलर देखो और इसका लुक देखो गाइस, कितना मस्त सब्जी बनी है, भरी हुई रे सब्जी है पूरी। तो इसको अभी हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। और गाइस एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली recipe, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट और लाइक शेयर करना ना भूले। Thank you.